पर सक्की बड़ी कबर आपको बता दे ओपी चॉटाला की पेरोल पर आज चुनवाई है बड़ी जौनकारी आपको देए दिली हाई कोर्ट में यह सुनवाई होगी जज के अस्वस्त होने की वज़े से सुनवाई टल गई थी पिछली सुनवाई जो है वो जज के अस्वस्त होने की वज़े से टल गई थी और आज सुनवाई है ओपी चौटाला जो की जबिटी भरती घोटाले में आरोपी है ओपी चौटाला जिनके पे जानकारी आपको दे दे दिली हाई कोर्ट में ये सुनवाई होनी है इससे पहले जज के अस्वस्त होने के कारण ये सुनवाई टल गई थी बड़ी ख़बर इस वक्ति आपको बता रहे हैं जेविटी भरती घोटाले में सजायाफता ओपी चौटाला की पेरोल पाराज सुनवाई होनी है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं ओपी चौटाला की पेरोल पाराज सुनवाई होनी है दिली हाई कोर्ट में ये सुनवाई होनी है उसक्त की बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं पिछली सुनवाई के तोरान जज अस्वस्त थे यही वज़ा रही के सुनवाई टल गई बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं ओपी चौटाला की पेरोल पर आज सुनवाई होनी है जेबिटी भरती घोटाले में सजायाफ्ता ओपी चौटाला जिन पर आज सुनवाई होनी है ओपी चौटाला की पेरोल पर आज सुनवाई होनी है बड़ी ख़बर बता रहे हैं इस जच विश्य सुनवाई के दौरान अस्वस्त थे यही कारण रहा सुनवाई टल गई और आज एक बार फिर ओपी चौटाला के पैरॉल पार सुनवाई होगी पैरॉल की मांग कर रहे हैं ओपी चौटाला इसको लेकर कई बार उन्होंने अपने स्वास्ते का कारण भी बताया है और क्योंकि लोग सभाचुनाव हैं ऐसे में इंडियन नेशनल लोगगल के सबसे बड़े चहरे ओपी चौटाला जिनकी पैरॉल पर आज सुनवाई होनी ह सुचित्रा मुखर जी अमासाथ हमारे सयोगी जुड़ गई हैं जाधा बाचीतले सुचित्रा ओपी चौटाला की पैरोल पर आज सुनवाई होनी है क्या जाधा जान करें बिल्कुल जंजिना देखिए ओपी चौटाला जो हर्याना के पूरो मुख्यमंत्री है उनकी पैरोल पर सुनवाई है इसके पहले दो सुनवाई होनी थी वो इतल गई थी क्योंकि जस्तिस संगीता धिम्रा उस दिन खित्ती पर थी तो सुनवाई नहीं हो पायती हाला कि आ अब देखना होगा इस बार इनको पैरोल मिल पाता है या फे नहीं मिल पाता है सुचीत्रा क्या इस बार भी उपनी पत्नी की बीमारी के आधार पार पैरोल की मांगर रहे हो पी चोटला तो अब देखना होगा कि क्या इस बार इनको पेराउल मिल पाता है या पर नहीं मिल पाता है रंजेना चलिए बहुत बहुत शुक्री असुचित्रा इस तमाम जानकारी के लिए